आप आ गए तो हम भी आ गए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में class nine mathematics exercise 1.6। Exercise 1.6 को पढ़ने से पहले ना थोड़ा बहुत फार्मूला है, उसे पढ़ लोगे तो बहुत इजी हो जाता है, बहुत इजी। यहाँ पर देखो वन टू थ्री फोर फार्मूला है जो कि इसी से रिलेटेड हमारा सारे क्वेश्चन ये बन जाने वाला है, ठीक है। आइए हम थोड़ा बहुत फार्मूला को पढ़ लेते हैं ताकि बाद में पछताने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। तो बहुत इजी है फार्मूला, बहुत ही इजी। पहला फार्मूला है कि ए के पावर एम इंटू ए के पावर एन। देखो दोनों का बेस जो है बराबर है यानी सेम है, तो बेस को लिख लेते हैं। अब पावर को क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। जब बेस सेम रहेगा तो पावर को ऐड कर देंगे, ठीक है। सेकेंड फार्मूला कि ए के पावर एम अब बाई ए के पावर एन हो। देखो यहाँ पर मल्टीपल में था, अब बेस सेम था इसलिए पावर ऐड हुआ था। यहाँ पर दोनों का बेस सेम है और डिवाइड में है, तो इनका क्या होगा, बेस तो लिखेंगे, अब पावर को माइनस कर देते हैं। ये अंतर है दोनों में, ठीक है। थर्ड है आपका फार्मूला कि ए के पावर एम है और इसका भी पावर एन है। इस कंडीशन में पावर पावर क्या होता है, मल्टीपल हो जाता है, तो एम इंटू एन हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद चार नंबर यानी फोर्थ नंबर है कि ए के पावर एम इंटू बी के पावर एम। जब दोनों का बेस अलग हो, पावर सेम हो, मल्टीपल में हो, तो बेस का मल्टीपल हो जाता है, अब पावर दोनों में से कोई एक हो जाता है। ये चार फार्मूला आप लोग को याद करना बहुत ही जरूरी है। उसके बाद आप लोग आराम से एक्सरसाइज को बना डालोगे, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं होगा। आइए हम पहले से क्वेश्चन लिख करके रेडी रखे हैं, इन सभी क्वेश्चन को कराते हैं, ठीक है। Exercise 1.6 फर्स्ट फाइंड, ये आपसे बोल रहा है कि फाइंड वन टू थ्री, फाइंड करना है कि इसका वैल्यू क्या होगा, ओके। तो 64 के पावर वन बाई टू है, 64 के पावर वन बाई टू है, इसे सॉल्व करना है। तो इसे सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले फैक्टर आना चाहिए, यानी 64 का हम क्या करेंगे, फैक्टर निकालेंगे। तो हम रफ पेज पर जाएंगे, ठीक है, रफ पेज पर जा करके 64 का फैक्टर करेंगे। 2 से आएगा और 2 से 32, फिर 2 से ये आपका हो जाएगा 16, अगेन 2 से ये हो जाएगा 8, अगेन 2 से ये 4, अगेन 2 से ये 2, अगेन 2 से कैंसिल, 1 2 3 4 5 6, यानी 2 के पावर 6 करेंगे, 2 के पावर 6 करेंगे तो क्या हो जाएगा, 2 के पावर 6 करेंगे तो ये हो जाएगा 64, ठीक है, ये हो जाएगा 64। लेकिन इस फैक्टर को यदि हम ऐसे करते हैं 2 के पावर 6 और उसका पावर है वन बाई टू, तो ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो आपको माइंड लगाना है। माइंड कैसे लगाना है ऐसा इसको फैक्टर करना है कि जिसके पावर में टू आ जाए। अब बताओ सिक्सटी फोर का ऐसा कौन सा फैक्टर है, तो एट एट जा सिक्सटी फोर, यानी एट के पावर टू करोगे तो क्या होगा, सिक्सटी फोर होगा। आखिर हम एट के पावर टू ही क्यों करेंगे, क्योंकि पावर में इसका टू है। यदि हम टू के पावर सिक्स करते हैं तो कॉम्बिनेशन हमारा नहीं बन रहा है, इसलिए एट के पावर टू करना पड़ेगा। तो यहाँ पर टू के पावर सिक्स ना करके हम सिक्सटी फोर को सिक्सटी फोर को हम ऐसा तो लिख सकते हैं ना, एट के पावर टू लिख सकते हैं, एट के पावर टू लिख सकते हैं। समझ रहे हो बात को कि नहीं समझ रहे हो? देखो सिक्सटी फोर के पावर वन बाई टू है, तो हम क्या करेंगे, पहले सिक्सटी फोर को एट के पावर टू लिख देंगे। तो एट के पावर टू क्या होगा, सिक्सटी फोर होगा, और उसका भी पावर है वन बाई टू। यहाँ पर एट के पावर टू इसलिए किया जा रहा है कि इसका पावर में टू है, वन बाई टू है, तो टू टू क्या होता है यहाँ पर दोनों कैंसिल हो जाता है, खत्म हो जाता है। अब बच क्या गया, आठ के पावर, यानी एट के पावर वन बच गया। एट के पावर वन कितना होगा, एट। ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से बनाया जाता है। ये आपको टू के पावर सिक्स भी कर सकते थे, लेकिन वह करोगे तो कॉम्बिनेशन ही नहीं बनेगा, इसलिए एट के पावर टू किया गया है। ठीक है, एक दो क्वेश्चन करोगे अपने आप समझ में आने लग जाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू के पावर वन बाई फाइव। अब यहाँ पर थर्टी टू का ऐसा रखना है कि उसके पावर में फाइव आ जाए। तो देखो यहाँ से देखो थर्टी टू को करोगे ना, टू से फिर सिक्सटीन फिर एट फिर फोर फिर टू, वन टू थ्री फोर फाइव, यानी टू के पावर फाइव करोगे तो आपका आ जाएगा थर्टी टू। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर थर्टी टू के बदले हम लिख सकते हैं क्या, टू के पावर फाइव। टू के पावर फाइव ही क्यों लिखेंगे, क्योंकि पावर में उसको वन बाई फाइव लगा हुआ है, तो वन बाई फाइव। ये थोड़ा सा माइंड लगाना पड़ेगा। फाइव फाइव कैंसिल, ये बच गया टू के पावर वन और इसका आंसर हो गया टू। समझ रहे हो ना? तो एक दो क्वेश्चन करोगे फिर आ जाएगा, मतलब बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत ईजी है। ठीक है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, ऐसा करना है पावर में थ्री हो जाए, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को फाइव से करके चेक करते हैं, ट्वेंटी फाइव टाइम्स, फिर फाइव से फाइव, अरे फाइव से कैंसिल, यानी फाइव के पावर थ्री करेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फाइव के पावर थ्री और इसका पावर वन बाई थ्री, देखो दोनों कैंसिल, यहाँ से हो जाएगा फाइव के पावर वन, इसका आंसर फाइव, ये हो गया आपका आंसर। इस तरह से कॉम्बिनेशन बनाना होगा। ठीक है, अगला देखो सेकंड क्वेश्चन है आपका, फाइंड नाइन के पावर थ्री बाई टू। तो नाइन का ऐसा फैक्टर रखना है जिसके पावर में टू हो, तो नाइन को करने के लिए क्या करना होगा, थ्री के पावर टू और इसका पावर क्या है थ्री बाई टू, एट टू टू क्या होता है कैंसिल, क्या बच गया थ्री के पावर थ्री। थ्री के पावर थ्री कहने का मतलब three into three into three, three three जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन आपका आंसर हो गया। ठीक है, अब थर्टी टू के पावर टू बाई फाइव है तो थर्टी टू को क्या करना होगा, ये लिखना होगा, टू के पावर फाइव करेंगे तो थर्टी टू आ जाएगा। अभी नहीं इसको बनाए हमने, तो लिख सकते हैं टू के पावर फाइव और उसका पावर क्या है टू बाई फाइव, तो फाइव फाइव कैंसिल, क्या बच गया आपका टू के power two, two into two ये हो जाएगा टू टू जा फोर। अब ये देखो सिक्सटीन के पावर थ्री बाई फोर है, इसको भी करेंगे तो टू के पावर फोर करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, हो जाएगा ना, और उसका पावर क्या करेंगे थ्री बाई फोर, ये फोर फोर कैंसिल, क्या बच गया टू के पावर थ्री बच गया, तो two into two into two ये हो गया एट। अगेन देखो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को हम फाइव के पावर थ्री करेंगे हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब पावर में माइनस वन बाई थ्री, ये थ्री थ्री तो कैंसिल, बच गया फाइव के पावर माइनस वन, तो फाइव से और माइनस वन से करेंगे माइनस फाइव आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखिए, सिंप्लीफाई करना है इसे, ये बहुत ईजी है, जो आपको फार्मूला पढ़ा है ना उस पर बनेगा। दोनों का देखो बेस मल्टीपल में तो है और दोनों का बेस सेम है, तो बेस को टू है ना तो लिख लेते हैं, पावर को क्या करेंगे ऐड कर देंगे, तो two by three plus one by five हो गया। अब देखो टू के पावर थ्री और फाइव का एलसीएम क्या होगा फिफ्टीन, इसको डिवाइड करेंगे फाइव टाइम्स, फाइव से और टू से करेंगे टेन, प्लस इसको डिवाइड मल्टीपल डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स, थ्री से और वन से करेंगे थ्री, यानी टू के पावर आपका हो जाएगा टेन और थ्री थर्टीन और नीचे फिफ्टीन, ये आपका आंसर। ठीक है, अगेन देखो, अगेन क्या है वन बाई थ्री के पावर थ्री के पावर सेवन, तो ये जो नीचे है ना इसको ऊपर ले जाएंगे, यानी थ्री के पावर माइनस थ्री के पावर सेवन हो जाएगा। कहने का मतलब समझ रहे हो, देखो जैसे मान लो कोई भी इक्वेशन रहेगा वन बाई फोर के पावर टू, यदि हम इसको ऊपर लेकर जाएंगे तो फोर के पावर माइनस टू हो जाएगा। ठीक है, उसी तरह थ्री के पावर थ्री था, इसे ऊपर ले गए तो थ्री के पावर माइनस थ्री हो गया। अब आपको पता है ना कि पावर का पावर रहता है उसे क्या करना पड़ता है मल्टीपल, तो थ्री से माइनस थ्री से और सेवन से करेंगे माइनस ट्वेंटी वन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब ये देखो दोनों का बेस सेम है, डिवाइड में है, तो बेस को लिख लेते हैं, अब पावर को क्या करते हैं माइनस कर देते हैं, तो one by two minus one by four हो जाएगा। तो यहाँ से क्या होगा इलेवन का इलेवन, टू और फोर का एलसीएम फोर, इसको डिवाइड करेंगे टू टाइम्स, टू से और वन से करेंगे वन, नहीं टू से वन से करेंगे टू, माइनस इसको डिवाइड करेंगे वन टाइम्स, वन से और वन से करेंगे वन, तो यहाँ से इलेवन के पावर टू में से वन जाएगा वन बाई फोर, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगेन देखो इन दोनों को मल्टीपल कर देंगे, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, और दोनों का पावर सेम है तो ज्यों का त्यों लिख देंगे। वो आपको हम फार्मूला पढ़ाए थे ना लास्ट वाला, देखो ये वाला फार्मूला लग गया, ठीक है। नीचे वाला दोनों का मल्टीपल कर दिए, पावर दोनों का सेम है, लिख देंगे। इस तरह से सारे क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो आई होप कि Exercise 1.6 आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। और जिनको क्लास 9 की पूरी 100% मैथ अच्छे से कंप्लीट करना है, साथ में नोट्स भी चाहिए, वो मेंबरशिप में ज्वाइन हो सकते हैं। मात्र आपको चार सौ निन्यानवे रुपये लग रहा है जब तक आप टेंथ में नहीं जाओगे, यानी पूरे साल भर के लिए नोट्स और साथ में पूरा math video solution 100% line by line सारे क्वेश्चन का solution 499 में मिल रहा है। तो जल्दी आपको ज्वाइन करना होगा, तो इस नंबर पर जल्द से जल्द कॉल करके ज्वाइन कर ले। Eight three eight three eight nine six one one nine पर कॉल करके सर से बात कर लो कैसे पैसा पे करना है, उसके बाद ज्वाइन हो जाओ। बहुत अच्छे से क्लास आपका शुरू हो चुका है, आप मेहनत करो, पूरा हम लोग मेहनत करके पढ़ा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा मैथ में आपको, ठीक है।